हाय गाइस, तो यार आज हम Binary Tree के प्लेलिस्ट का नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन है ये हमारे प्लेलिस्ट का, मीडियम लेवल का क्वेश्चन है, Leetcode नंबर 958। क्वेश्चन है check completeness of a binary tree. मतलब क्या है कि आपको ये पता करना है कि एक given binary tree complete binary tree है या नहीं। एग्जाम्पल है ये, it is a complete binary tree. तो पहले तो देख लेते हैं कंप्लीट Binary Tree होता क्या है। कंप्लीट Binary Tree का मतलब ये होता है कि हर एक लेवल, कोई भी लेवल पे अगर आप जाओगे तो वो कम्प्लीटली फिल्ड रहेगा। जैसे ये लेवल फिल्ड है पूरा का पूरा, ये लेवल भी फिल है पूरा का पूरा, लेकिन लास्ट लेवल जो है वो कम्प्लीटली फिल नहीं, ज़रूरी नहीं कि कम्प्लीटली फिल हो, ठीक है, लेकिन सारे नोड्स एकदम लेफ्ट मोस्ट में होने चाहिए, ठीक है। तो देखो ये लास्ट लेवल है, कम्प्लीटली फिल्ड नहीं है, ठीक है, it is fine, but all the nodes must be as left as possible, ठीक है। तो ये कंप्लीट Binary Tree है। तो एक एग्जांपल देखते हैं कि कंप्लीट Binary Tree कब नहीं होता ये। अगर मान लो मैं इधर ही ड्रॉ करता हूँ, 1 2 3 4 5 6, ये राइट नोड में आ गया। तो देखो फर्स्ट नोड, फर्स्ट लेवल पूरा फिल्ड है, सेकंड लेवल पूरा फिल्ड है, लास्ट लेवल देखो, लास्ट लेवल पूरा फिल्ड ना हो तो दैट्स फाइन, बट सारे nodes should be as left as possible. जैसे 4 लेफ्ट में है, ठीक है, 5 भी अपनी जगह पर सही है, लेकिन देखो जो 6 है ये राइट साइड पर है, है ना, ये इसको लेफ्ट में होना चाहिए था, तब ये कंप्लीट Binary Tree होता। इसीलिए ये जो है ये कंप्लीट Binary Tree नहीं है, ठीक है। तो इसका अगर डेफिनेशन बोला जाए तो कंप्लीट Binary Tree का मतलब होता है कि in a complete binary tree every level, मतलब हर एक level except possibly the last level, last level को छोड़ के हर एक लेवल जो है कंप्लीटली फिल्ड होता है, ठीक है। और लास्ट लेवल में सारे नोड्स जो हैं, ठीक है, all the last the nodes last level should be as far left as possible, ठीक है। लास्ट लेवल में जितने नोड्स है should be as left in the left as possible, जितना लेफ्ट में हो, ठीक है। तो this is, uh, complete binary tree, this is not, ठीक है। तो देखते हैं इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहला अप्रोच तो मैं बताऊंगा ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च से, ठीक है। इसके बाद हम डेप्थ फर्स्ट सर्च भी देखेंगे। तो पहले ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च से देखते हैं, इसी एग्जाम्पल को उठाते हैं, ठीक है। तो देखो ये एग्जाम्पल है जो एक कंप्लीट Binary Tree है, बट इसको मैं कंप्लीट Binary Tree नहीं बनाता हूँ, फिर देखते हैं कैसे बनाएंगे, ताकि एग्जाम्पल ज़्यादा अच्छा रहेगा कंप्लीट Binary Tree अगर नहीं लेंगे तो, ठीक है। ये मैंने ले लिया, राइट में ले लिया, लास्ट लेवल में जो नोड है एक राइट में ले लिया, ठीक है, जो कि वायलेट कर रहा है हमारे, अ, कंप्लीट Binary Tree के डेफिनेशन को, ठीक है। तो 6 है। तो देखो प्रॉब्लम कब आई? जब मैंने चेक किया कि थ्री के लेफ्ट चाइल्ड है ही नहीं, ठीक है, लेकिन राइट साइड में और नोड्स हैं, है ना। थ्री के लेफ्ट साइड में जब नल है, कुछ नहीं है, तो राइट साइड और कुछ नहीं आना चाहिए था, है ना। मतलब कंप्लीट Binary Tree क्या बोलता है कि भाई तुम सारे लेवल को फिल्ड रखो, लेकिन सारे नोड्स को एज लेफ्ट एज पॉसिबल रखो। ये सही है, ये कंप्लीट Binary Tree है। अब मान लो और भी डेप्थ में हम जाएं, और भी मान लो ट्री बड़ा बन गया हमारा, ठीक है, तो ये मान लेते हैं ऐसा, ये कंप्लीट Binary Tree नहीं है, है ना। इसको मान लो कंप्लीट Binary Tree करना होता तो मैं क्या करूँगा, लास्ट लेवल में जो भी नोड्स है ना उसको as left as possible shift कर दूंगा। तो ये जो है, ये वाला जो नोड है इसको लेफ्ट में डाल देंगे यहाँ पर, इसके लेफ्ट में, है ना। इसका राइट नल है, इसका राइट नल है, इसका राइट नल है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मुझे एक नल लास्ट लेवल में एक नल नोड दिख गया, ये नल है, है ना, तो इसके राइट साइड में कुछ नहीं होना चाहिए भाई। अगर कुछ है मतलब गड़बड़ है, कंप्लीट Binary Tree नहीं है, ठीक है। तो वही मैं यहाँ भी बोल रहा हूँ कि यहाँ पर मैंने देखा कि यहाँ पर एक नल नोड है, यहाँ पर नल नोड है, बट राइट साइड में देखो और भी नोड्स हैं, सिक्स है, that's why it is not complete Binary Tree, ठीक है। तो देखा जाए तो आपको बस यही ट्रैक रखना है कि अभी आप जिस नोड पे खड़े हो ना, मान लो अभी आप सिक्स पे खड़े हो, तो आप हर उससे सवाल करो कि क्या हमने पास्ट में कोई एम्प्टी नोड देखा है? अगर देखा है मतलब कंप्लीट Binary Tree नहीं है, राइट। इसी तरह हम हर नोड से सवाल करेंगे, क्या आपके पास्ट में आपने नल नोड देखा है? अगर नल नोड देखा है मतलब गड़बड़ है, कंप्लीट Binary Tree नहीं है ये, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिक्स के पास मान लो आ गया और मैं सिक्स से पूछता हूँ कि तुमने लास्ट पास्ट में नल नोड देखा है? तो सिक्स बोलेगा यस, मैंने एक नल नोड देखा था, ठीक है, लेकिन आप तो उसके बाद आए हो, जो सिक्स है उसके बाद आया है, तो गड़बड़ हो गई, है ना। That is why this is not a complete Binary Tree. तो देखते हैं ये काम कैसे करता है। इसको इसको BFS से बना रहे हैं ना, तो चलो BFS से बनाते हैं इसको। BFS में क्या करते थे, क्यू का यूज़ करते हैं ना, तो क्यू बना लेते हैं एक, ये मान लेते हैं हमारा क्यू है, ठीक है। क्यू में सबसे पहले रूट को डालते हैं, डाल दिया। अभी मैंने रूट को पॉप किया तो अभी मेरा जो रूट है वन है, ठीक है। मैं वन से पूछ रहा हूँ कि आपने प्रीवियस में, पास्ट में कोई नो, कोई नल नोड देखा है? तो ये बोलेगा नहीं, ऑब्वियस है अभी तक हमने कोई नल नोड नहीं देखा है। तो चलो ठीक है, अभी पास्ट की वैल्यू फॉल्स है, कूल। अब क्यू तो खाली हो गया, रूट का लेफ्ट और राइट चाइल्ड देख लेते हैं। रूट का लेफ्ट चाइल्ड है, हाँ है, डाल दिया। रूट का राइट चाइल्ड भी डाल दिया, ठीक है।
अब आते हैं नेक्स्ट टाइम। अब मेरा रूट क्या है, रूट है मेरा टू, ठीक है। अब मैं टू से पूछता हूँ क्या तुमने अभी तक पास्ट में नल नोड देखा है, तो टू भी बोलेगा नहीं, तो पास्ट अभी भी फॉल्स है। चलो ठीक है, अच्छी बात है, नहीं देखा है। टू का लेफ्ट और राइट चाइल्ड डाल दिया, ठीक है, टू पॉप कर लिया था, टू ख़त्म। अब आते हैं थ्री पे, थ्री पॉप किया यहाँ से। अब मैं थ्री से पूछूंगा कि क्या आपने पास्ट में नल नोड देखा है, तो थ्री बोलेगा नहीं अभी तक तो नहीं देखा है, तो यानी कि पास्ट अभी भी फॉल्स है, तो विच इज़ गुड। अब थ्री के लेफ्ट और राइट चाइल्ड को डाल देते हैं। थ्री के लेफ्ट चाइल्ड क्या है, नल है। थ्री का राइट चाइल्ड क्या है, सिक्स है, डाल दिया। अब आते हैं नेक्स्ट टाइम, फोर पे आ गए, फोर आ गया यहाँ पर। फोर से पूछते हैं क्या आपने पास्ट में अभी तक कोई नल नोड देखा है, तो फोर बोलेगा नहीं अभी तक तो नहीं देखा है, तो ये फॉल्स है, विच इज़ फाइन, ठीक है। तो फोर का लेफ्ट और राइट चाइल्ड नल है, उसको डाल दिया, नल नल, ठीक है। अब आते हैं फाइव के पास, फाइव को पॉप किया, फाइव से पूछ रहे हैं क्या अभी तक हमने नल नोड देखा है पास्ट में, देखा है नहीं, तो अभी भी फॉल्स है ये, ठीक है। फाइव के लेफ्ट और राइट चाइल्ड को डाल देते हैं, क्या है, नल है, नल है, ठीक है। अब आ गया नल, ठीक है, अब आ गया नल, तो हमने अभी नल देख लिया है, तो हम क्या करेंगे, पास्ट में ट्रू मान लेंगे, ठीक है। ध्यान दो, इंपॉर्टेंट स्टेप है ये। पास्ट पहले फॉल्स था ना, अभी तक हमने नल नोड नहीं देखा था, अब हमने देख लिया, तो अब हमने ट्रू कर दिया है पास्ट में, अब हमने नल नोड देख लिया है, ठीक है। तो नल नोड है तो इसका तो लेफ्ट चाइल्ड ना राइट चाइल्ड कुछ नहीं होगा, तो नल को हटाओ। अब आते हैं सिक्स पे। अब देखो ध्यान देना यहाँ पे, यही इंपॉर्टेंट स्टेप है। सिक्स पे आए, सिक्स को पॉप के सिक्स से पूछते हैं कि भाई क्या हमने पास्ट में नल नोड देखा है, तो पास्ट की वैल्यू ट्रू है, तो बोलेगा यस नल नोड देख रखा है। तो आप कहाँ से आ गए भाई, आप सिक्स कहाँ से आ गए, जब पास्ट में नल था तो आप तो आपको तो आना ही नहीं चाहिए था, कंप्लीट Binary Tree है ये तो। इसका मतलब मैं यहीं से रिटर्न फॉल्स कर दूंगा कि भाई ये जो है कंप्लीट Binary Tree नहीं है, ठीक है। काफ़ी सिंपल सा कोड है, आपको बस ये ट्रैक रखना कि आपने पास्ट में नल नोड देखा है कि नहीं, और हर एक नोड से पूछते चलेंगे पास्ट में नल नोड देखा है, तो सिक्स ने कहा कि हाँ देखा है यहाँ पर, है ना, तो मैंने बोल दिया कि भाई ये तो कंप्लीट Binary Tree नहीं है, ठीक है। इसका कोड भी बहुत सिंपल होगा, सिंपल BFS करेंगे और जैसे ही हमें नल नोड दिखेगा हम पास्ट को ट्रू मार्क कर देंगे और हर नोड से पूछते चलेंगे पास्ट में नल नोड देखा है, पास्ट में नल नोड देखा है, पास्ट में नल नोड देखा है, अगर देखा है तो कंप्लीट Binary Tree नहीं है।
और ऐसे करते करते अगर एंड हो गया हमारे, BFS का, तो मतलब कोई भी ऐसा कंडीशन नहीं आया जहाँ पर पास्ट में हमने नल देखा हो और हम करेंटली एक नोड में खड़े हों, मतलब वो फिर कंप्लीट Binary Tree होगा। ठीक है, तो इसका कोड करते हैं और उसके बाद फिर हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम डेप्थ फर्स्ट सर्च से भी सॉल्व करेंगे इसको। ठीक है, तो पहले BFS से सॉल्व करके देखते हैं। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन देख लेते हैं फिर से कि आपको रूट दिया रहेगा Binary Tree का, you have to determine कि वो कंप्लीट Binary Tree है कि नहीं। ठीक है, और यहाँ कंप्लीट Binary Tree का डेफिनेशन दे रखा है that every level except possibly the last is completely filled and all the nodes in the last level, last level में जितने भी नोड्स होंगे are as far left as possible, left में ही होने चाहिए। ठीक है, it can have between L and one and two का power H nodes including the last level H. ठीक है, तो इस, इस लिंक पे क्लिक भी करोगे तो कंप्लीट Binary Tree की अच्छी खासी डेफिनेशन मिल जाएगी विकीपीडिया पे। ठीक है, तो यही एग्जाम, यही दो एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताया था। अब इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, जैसे हमने सीखा था यूजिंग BFS। ठीक है, तो BFS में क्या करते हैं, पहले तो क्यू डिफाइन कर लेते हैं। ठीक है, और क्यू में रूट को डाल देते हैं, यही से स्टार्ट होता है ना हमेशा। और याद करो मैंने बोला था कि मैं बूल वेरिएबल एक रखूँगा, ठीक है, जो बताएगा क्या आपने पास्ट में नल नोड देखा है। ठीक है, अब वाइल जब तक क्यू एम्प्टी नहीं हो जाता इसको चला दो, फिर करंट में जो नोड है उसको निकाल लेते हैं, क्यू डॉट फ्रंट। ठीक है, इसको पॉप कर लेते हैं क्योंकि इसको निकाल चुके हैं। ठीक है, अब देखो मैंने क्या कहा था, पहले तो मैं चेक कर लूँगा, पहले तो मैं ये चेक कर लूँगा कि अगर नोड मेरा नल है तो मतलब हमने एक पास्ट, सॉरी नल नोड देख रखा है, तो मैं इसको ट्रू कर देता हूँ। ठीक है, ट्रू कर दिया। और अगर ऐसा नहीं है, अगर नोड नल नहीं है, तो पहले तो मैं इससे पूछूंगा कि क्या पास्ट में आपने नल नोड देखा था, अगर देखा था तो रिटर्न फॉल्स, मतलब कंप्लीट Binary Tree नहीं है। और ऐसा नहीं है तो वही है जो करते हैं हमेशा, नोड का लेफ्ट चाइल्ड डाल देते हैं और नोड का राइट चाइल्ड डाल देते हैं। ठीक है, और that's it. तो बस अब लास्ट में अगर ऐसा कोई भी हमें कंडीशन नहीं मिलता और हम लूप से बाहर निकल जाते हैं तो चुपचाप हम बता दें, बोल देंगे कि भाई हमारा ट्री जो है कंप्लीट Binary Tree है, तो हम रिटर्न ट्रू कर जाएंगे। ठीक है, इसको देखते हैं सबमिट करके।
Let's see if we are able to pass all the test cases. Okay, let's submit it and check if we get all the answers correct. Yes, we have. Great. So in the next video we will see कि इस क्वेश्चन को BFS से कैसे सॉल्व करेंगे। वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, ये थोड़ा सा बेसिक और सिंपल तरीका था, बट I hope आपको समझ में आया हो। कोई भी क्वेरी हो आप कमेंट में डालो, I try to help you out. Okay, thank you guys, bye bye.